बसंद पंचमी के मौके पर बद्रीनाथ धाम की कपाट खुलने की तारी गोशित कर दी गई है इस साल बद्रीनाथ धाम के कपाट 12 मई को सुबद 6 बजे ब्रह्म मूरत में खोले जाएंगे बसंद पंचमी के अफसर पर नरींद्र नगर टेरी इसे तराश दर्बार में कपाट खुलने की तारी गोशित कर दी गई आपको जानकारी देदे की साल 2023 में 18 नवंबर को बद्रीनाथ धाम के कपाट बंद हुए थे पिशले साल रिकॉर्ड तोड करीब 16 लाग स्रधालों ने बाबा बद्री विशाल के दर्शन किये थे इस साल ये आकड़ा तूट सकता है यानि कि ये आकड़ा जो है और भी जादा बढ़ सकता है सरकार और प्रसाशों ने अपने इस्तर पर च्वार धाम यात्रा की तैयार में शुरू कर दी है तो बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने के एलान जो हैं वो हो गए हैं 12 माई को कपाट खुलेंगे कि प्रंपरा नुसार बसंद पंचमी के अउसर पर पत्कालिन जो तीरी रिया सकते हैं के महराजा की जन्रू कुंडली देखकर के पंचांगणा के आधर पर बद्री विशाल जी के कपाट खुलने की तिती मिश्चित की जाती है आधर बसंद पंचमी के सुब आउसर पर महराजा तीरी मनुजेंद्र साहजी की जन्रू कुंडली देखकर के जो राजपुरोईते हैं उन्होंने पंचांगणा करके बारा मई रातों का लिंग 6 बज़े का मोरत पाई किया और जो गारू तेल का जो 25 एप्रिल को होगा फिर मैं रिपीट करता हूं मैं फिर दौराता हूं कि बार्दिनास के कपाट बारा मई 6 बज़े खुलेंगे और जो गारू तेल है